देखिए Cyclotron क्या होता है, क्यों होता है, क्या होता है छोड़िए, क्यों होता है। देखिए हमारा मेन एम है साइंस में किसी चीज़ की खोज करने के लिए उसको खोल के देखना, उसके अंदर क्या होता है। भाई आप जब एटम की खोज हुई होगी तो कैसे हुई होगी, अपने आप सपने में आ गया था एटम, उसको तोड़ा गया होगा बॉडी को, पार्टिकल को, किसी एटम को, किसी मॉलिक्यूल को तोड़ा गया होगा, तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के छोटा किया गया होगा, छोटे में एक ऐसा पार्ट निकला होगा, उसको फर्दर आगे वो तोड़ नहीं पाए होंगे, तो उन्होंने कहा it is the smallest part, इसे छोटा पार्ट कोई भी नहीं हो सकता। ठीक है, एटम की खोज किसने की थी? एटम की खोज किसने की थी? कौन था एटॉमिक मॉडल, एटम्स के बारे में किसने बताया था? डाल्टन ने, बोर ने बताया था, ले बोर्स बता रहे हैं। सब, सबसे छोटा पार्टिकल एटम होता किसने बताया? रदरफोर्ड ने बताया था। रदरफोर्ड उसके अंदर घुस गए थे जाकर के, वो डाल्टन का मॉडल था। इसके पहले हमारे भारतीय मनीषी महर्षि कणाद ने कण थ्योरी दे दी थी, उन्होंने पहले दे दी थी। ठीक है, अब वो अलग की बात है कि हम लोग उनको ज़्यादा बहुत सीरियसली नहीं लेते हैं, ठीक है, हम लोग उन्हीं के पढ़ते हैं। तो डाल्टन साहब ने बताया कि भाई एटम होता है उसको हम फर्दर तोड़ नहीं सकते, तो तोड़ें कैसे हम? तोड़ने से भाई आप एक हथौड़ी लीजिए मोटी सी, बड़े बड़े पत्थर तोड़ देते हो, और उस हथौड़े से आप एक छोटा सा इतना बड़ा चीज़ राई का दाना तोड़ के और थोड़ा और छोटा तोड़ो, नहीं तोड़ सकते ना। फिर उसको तोड़ने के लिए सुम्मी उम्मी लेनी पड़ेगी, और पतली कील और पतली कील। तो कुल मिलाकर के किसी चीज़ को तोड़ने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, उसको हिट करना पड़ेगा ना तेज़ी से। और तेज़ी से हिट करने के लिए आपको एक हीटर चाहिए, नहीं मतलब हीटर कोई वर्ड होता नहीं इंग्लिश में, मतलब एक ऐसी चीज़ जिसके पास वेलोसिटी एनर्जी हो और जिसके पास मास हो। एनर्जी मतलब अपने आप मास वेलोसिटी हो जाएगी, जिसके पास मास हो जिसके पास वेलोसिटी हो, मास भी हो और वेलोसिटी भी हो। भाई मान लिया हम आपका सर तोड़ना चाहते हैं, नहीं मतलब तोड़ना तोड़ेंगे नहीं, तो हमने एक सींक निकाल ली है, कैसे उसकी नहीं झाड़ू की, आ, निकाल, बहुत तेज मारा, सर टूट जाएगा। क्यों? वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, सींक के पास मास नहीं होता है। लाठी ले ली, वो लाठी ऐसे ऐसे ये लो, तभी दिक्कत है, क्योंकि मास है तो वेलोसिटी नहीं है। तो हमको मास एक मैसिव पार्ट के लेना है, एक मास वाला पार्ट के लेना है, और उसको बहुत सारी वेलोसिटी दे देनी है। जब वेलोसिटी दे देंगे मास को तो उसके पास एनर्जी आ जाएगी, और जहाँ हिट करेंगे जा करके वो अपनी एनर्जी वहाँ जाके ट्रांसफ़र कर, कर देगा और बॉडी टूट जाएगी। इस पर्पज़ को सॉल्व करने के लिए Cyclotron की खोज की गई। ठीक है, तो Cyclotron के लिए पहले दिमाग लगाया गया कि भाई किसी पार्टिकल को अगर आपको कहीं पर मूव कराना है तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया जाए, इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया जाए। तो जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड हमने लगाया, कैसे लगाते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड? एक पॉजिटिव प्लेट ले लें, एक नेगेटिव प्लेट ले लें। ये पॉजिटिव प्लेट है और ये नेगेटिव प्लेट है।
और इसके बीच एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो गया। इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे क्रिएट हुआ होगा? एक बैटरी से जुड़ा होगा ना हमने इसको, और इन प्लेट के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप किया होगा। जैसे मान लो यहाँ दस वोल्ट पोटेंशियल हुआ होगा, यहाँ जीरो वोल्ट हुआ होगा, तो डिफरेंस कितना हो गया? दस वोल्ट का हो गया है। और कोई पॉजिटिव चार्ज छोड़ दिया जाए, एक पॉजिटिव चार्ज प्लस क्यू इसमें डाल दिया जाए, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा? इस चार्ज के ऊपर फोर्स लगाएगा। यानी कितना लगाएगा फोर्स? क्यू इंटू ई। जब फोर्स लगेगा तो force divided by mass gives you acceleration, यानी बॉडी एक्सेलरेट होगी, बॉडी एक्सेलरेट होगी। यानी अगर इनिशियल वेलोसिटी, बॉडी मतलब ये चार्ज पार्टिकल, इनिशियल वेलोसिटी अगर जीरो रही है और अगर ए आपने एक्सेलरेशन प्रोड्यूस किया है उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, और उसकी वेलोसिटी v हो गई है और टी समय तक ये इस फील्ड में रही है, तो v is equal to U plus A T. तो v is equal to क्या होगा? A T. तो अगर वेलोसिटी आप बढ़ाना चाहते हैं तो क्या क्या बढ़ाना पड़ेगा? टी बढ़ाना पड़ेगा। ज़्यादा टाइम तक इस चार्ज पार्टिकल को इलेक्ट्रिक फील्ड में रहना पड़ेगा। तो ज़्यादा टाइम तक रहने का मतलब क्या होता है? बैठा रहेगा कुर्सी डाल करके, हाँ बैठे हैं, हाँ लाओ चाय नाश्ता पानी वानी, चलता रहेगा ना। और चलता रहेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी बड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो अब मान लिया आपने टेन वोल्ट की बैटरी लगाई और ये इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा दूरी तक करने के लिए इस, इस प्लेट को आपको दूर करना पड़ेगा ना, नहीं दूर करना पड़ेगा, तो पोटेंशियल डिफरेंस तो कितना रहेगा? टेन ही वोल्ट रहेगा ना। और potential difference divided by distance between the plate क्या देता है आपको? Electric field. अगर आप प्लेट की दूरी बढ़ा दोगे, क्यों? आप चाहते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ज़्यादा देर तक चार्ज पार्टिकल रहे, यही चाहते हैं ना आप। तो ज़्यादा देर तक रहे मतलब मूव करता रहे, तो मूव करने करते रहने के लिए क्या करना चाहिए? इलेक्ट्रिक फील्ड दूर तक रहे होना चाहिए ना। तो दूर तक करने के लिए इस प्लेट को, निगेटिव प्लेट को दूर खिसकाना पड़ेगा ना, नहीं खिसकाना पड़ेगा। और नियमतः अगर डी बढ़ा दोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू वीक हो जाएगी, तो जो पर्पज मेरा है वो सॉल्व नहीं हो पाएगा। तब क्या करें? तो प्लेट तो नहीं खिसका सकते, ठीक है। और बहुत देर तक हम इलेक्ट्रिक फील्ड में उसको रखने के लिए हमको इलेक्ट्रिक फील्ड दूर तक चाहिए भी, तो क्या करें? उसी घुमाते रहें, इधर चलो इधर चलो इधर चलो इधर चलो इधर चलो इधर चलो। आपने देखा होगा जब मंदिर में बहुत ज़्यादा गैदरिंग हो जाती है तो कैसे मैनेज किया जाता है? ऐसे ऐसे राड लगा दिया जाता है, ठीक है, ऐसे लगा दिया जाता है ना। और आपको लगेगा ये मंदिर है, बस यहाँ हम हैं, जय भगवान, बस मैं आया। और आया कैसे? ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे आया, पता चला वहाँ सौ लाइनें लगी हुई हैं और सौ के बाद आप पहुँचेंगे, लेकिन आपको क्या कर दिया गया? उसे घुमा दिया गया। तो हम चाहते हैं कि भाई प्लेट को हम दूर खिसका नहीं सकते, और ज़्यादा देर तक इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर इसको रखना भी हमको है, तो हम उसी में घियो में घुमाते रहें। तो घुमाने की क्षमता किसमें होती है? हमने मैग्नेटिक फील्ड साहब को बुलाया, साहब आप ही हो, तो मैग्नेटिक फील्ड बुला लिया। मैग्नेटिक फील्ड ने क्या किया, वो वेलोसिटी बढ़ा नहीं सकता। मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, वो केवल उस चार्ज पार्टिकल को अपने में घुमा देता है, सर्कुलर मोशन करा देता है, ठीक है। तो हमने इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या काम कराया, वेलोसिटी बढ़ाने में, और मैग्नेटिक फील्ड काम क्या कराया, उसको घुमाने में, ठीक है। इसका नाम हो गया cyclotron. क्योंकि यहाँ पर कोई चार्ज पार्टिकल्स एक साइकिल में घूमेगा, इसलिए इसका नाम क्या नाम दिया गया, cyclotron. अब देखो इसका construction क्या होता है। तो जैसे आपने कल कहा था कि भाई इसका principle क्या है, principle तो यही है कि when any charge particle move in the electric field, then electric field apply the force on the charge particle, ठीक है। Due to force the particle accelerates and its velocity increases. अगर किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर कोई चार्ज पार्टिकल करते बोले, अभी अंग्रेजी तो बोल रहे हो, टर्मिनोलॉजी समझ में आ रही ना, हाँ, हम जानबूझ के नहीं बोल रहे हैं। तो वो एक उसको एक्सेलरेट करेगा और उसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, और मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, उसको उसको रोटेट करेगा, ठीक है। अब देखो इसमें हम construction क्या होता है, तो principle समझ में आ गया कि इस principle पे काम करता है और हमने इसको क्यों बनाया, केवल चार्ज पार्टिकल को देर तक इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव कराते रहने के लिए, ठीक है। जैसे मान लिया इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, फोर्स लगाएगा ना। अब आप पे फोर्स लगना कहीं पर, आप पिटाई हो रही है आपकी, ठीक है, तो दो तीन लोग घेरे खड़े हैं, मार डालेगा, वो उधर से मार नहीं रहा, मारेगा केवल इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड को घुमा करके तुमको फिर यहाँ ले आएगा, उसी अंदर घूमता रहेगा। तो हम इसको बनाएंगे कैसे, सावधान। मम्मी रोटी किसमें रखती हैं, तो बनाती हैं तो एक डब्बे में रखती है ना, डब्बा गोल गोल होता है ऐसे कैस्ट्रॉल टाइप का, तो एक मेटल का डिब्बा होता है ना गोल, होता ही नहीं होता है, उसके उसके अंदर रोटी रखी जाती बंद, उस बंद डिब्बे में रोटी निकाल दो, उस बीच से काट दो उसको, ठीक है, ठीक। तो ये जब डिब्बा काट दोगे तो दो डी शेप के बन जाएंगे ऐसे, जैसे डीज होती हैं। तो यहाँ पर दो डी शेप के मेटेलिक बॉक्स होते हैं। सुनिए कैसे बनाया गया, जैसे वो होता है ना कि, कि जैसे उन्होंने कैस्ट्रॉल बताया था, तो कैस्ट्रॉल गोल ले लीजिए मेटल का, उसको बीच से काट दीजिए, मतलब बंद रखिए उसको। तो देखिए, तो इसको ये आपके डी शेप के दो मेटेलिक, ये आपके डीज, अब क्योंकि डी शेप के होते हैं तो इन्हें डीज कहते भी, थोड़ा दूर बना रहे हैं इसको, इसको डीज कहा भी जाता है। ये दो डीज होते हैं, ये कैसे हालो हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करते हैं हम, अब देखो डायग्राम बढ़िया से किताब में बनाया, हम डायग्राम बना बना पाते नहीं है, तो ऐसे कुछ बनाया गया है, ऐसे बनाया है, फिर ऐसे प्लेट बनाया है, तो ऐसा शेप देने के लिए अब तुम अपना बनाओ जैसे बनाना हो, उसका मुंह दिखाना पड़ता है ना कैसे वो दिख रहा है, समझ में आ रहा मम्मी के कैसरोल टाइप का, हाँ ठीक वैसे ही है। अब देखो इसके अंदर क्या होगा, खाली जगह होगी ना, हालो होगा ना, और हालो सरफेस के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या कैसा होता है, अभी तो हमने कुछ जोड़ा ही नहीं, इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लगा भी दें तो इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, जीरो। इसके बाद हम क्या करते हैं, इसको एक ऑसिलेटर से जोड़ देते हैं, एक, एक अल्टरनेट इलेक्ट्रिक फील्ड से जोड़ देते हैं। इसको कहा जाता है वॉल्व ऑसिलेटर। क्या कहते हैं, या केवल ऑसिलेटर कह दो या इसको वॉल्व ऑसिलेटर कहलाता है, वॉल्व ऑसिलेटर। ये काम क्या करता है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड को ऑसिलेट करता है। ऑसिलेट मतलब चूंकि अल्टरनेटिंग है, कभी ये इधर पॉजिटिव होगा, कभी ये पॉजिटिव होगा, कभी ये निगेटिव होगा, कभी ये निगेटिव होगा। समझ में आ गई बात, ठीक है। <clears throat> अब देखिए, अब यहाँ पर क्या करते हैं, हमको एक चार्ज पार्टिकल को मूव कराना है। तो हमने कहा पार्टिकल कैसा होना चाहिए, हैवी हो, चार्ज्ड हो और हैवी हो, क्योंकि अनचार्ज पार्टिकल अगर जाएगा और इलेक्ट्रिक फील्ड उसमें क्रिएट भी करेगा तो अनचार्ज पार्टिकल पे कोई फोर्स लगेगा नहीं लगेगा, ना तो मैग्नेटिक फील्ड लगाएगा ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएगा। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक हैवी चार्ज पार्टिकल छोड़ दिया। अब वो प्रोटॉन हो सकता है, वो अल्फा पार्टिकल हो सकता है, ड्यूट्रॉन हो सकता है, मतलब हैवी होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन नहीं। इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं होगा उसको अभी हम बताएंगे कि इसकी लिमिटेशंस हैं, ये इलेक्ट्रॉन को ये पर्पज में हम नहीं यूज़ कर सकते। अब देखो ध्यान से, अब working क्या हुई, हमने क्या किया, इसको चूंकि वॉल ऑसिलेटर लगा हुआ है तो इसने क्या किया, एक ये वाला एंड क्या हो गया इसका पॉजिटिव हो गया और सामने वाला एंड क्या हो गया, निगेटिव हो गया। यहाँ पे कौन रखा हुआ है, क्यू चार्ज रखा हुआ है, ठीक, प्लस क्यू हम मान के चल रहे हैं। और यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो गया है। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, इस चार्ज के ऊपर फोर्स लगाएगा ना, तो फोर्स लगाएगा तो एफ बराबर क्यू ई, यही फोर्स लगेगा ना। और ये फोर्स क्या करेगा, इस चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट कर देगा। तो एक्सेलरेट कर देगा मतलब अगर इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो इसकी वेलोसिटी कुछ हो जाएगी ना। तो अगर इसमें एक्सेलरेशन ए क्रिएट होगा तो एफ अपान एम बोले तो क्यू ई अपान एम, ठीक है। तो यानी कि इस पर एक फोर्स लगेगा और फोर्स लगने की वजह से ये यहाँ पर चला जाएगा कहाँ, इसके अंदर, ठीक। अब देखो जैसे इसके अंदर घुसा, अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, लेकिन ये तो मोशन में है, तो इनर्शिया के कारण ये लगातार चलता रहेगा थोड़ी देर तक, कोई फोर्स तो आगे लग नहीं रहा है, ठीक है। अब चलता चला जा रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड है नहीं, कोई किसी काम का है हमारे। और यहाँ पर कौन बैठा है, इलेक्ट्रिक फील्ड डंडा लिए, आओ लौट के आओ, लौट के आओ तो बताएं, और लौट के आएगा नहीं, इसको लौटा ले कौन, इधर इलेक्ट्रिक फील्ड तो है नहीं, और ये डंडा लिए बैठा है कि तुम बस आए कि हम तुमको बताएं। तो हमने इसके लिए मैग्नेटिक ऑसिलेटर कहाँ, ऑसिलेटर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएगा, अरे चेंज करेगा तो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड है नहीं ना, यहाँ तो है ही नहीं कोई फील्ड, चेंज क्या करेगा? इसके अंदर से कौन इसको खींच के ले आएगा? ये तो चार्ज पार्टिकल जब यहाँ आएगा तभी इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स लगाएगा ना। अब वो तो बाहर निकल गया, मम्मी डंडा लिए तैयार है, तुम तो गेट के बाहर निकल गए। अब मम्मी कहाँ तुमको मारे, अब तो गेट के बाहर निकल गए। तो बाहर निकल के मिलेगा चाचा, पकड़ेगा चाचा ने चल नालायक, चाचा ने कुछ नहीं किया, केवल तुमको गेट के अंदर घुसेड़ दिया। अंदर फिर बैटिंग शुरू, मम्मी तेरी नाच कटा कहीं का, तुम्हारी तेजी मारो भागो। तो चाचा गेट पर खड़े, बस वही काम करना है। तो हमको इसको घुमा के लाना है, तो हमने एक मैग्नेटिक फील्ड लगा दिया। कैसे लगाया? इसके परपेंडिकुलर, यानी कैसरोल आपका ऐसे रखा हुआ है, डी शेप का ऐसे रखा हुआ है, और ये मैग्नेटिक फील्ड हमने ऐसे लगा दिया। अब या तो ऊपर की तरफ लगाओ या तो नीचे तरफ लगाओ, इसके परपेंडिकुलर। तो हमने ये इसमें मैग्नेटिक फील्ड लगा दिया। अब चूंकि थ्री डी डायग्राम हम तो नहीं बना पाते हैं, तो बना लो तो बनाओ भी है, बहादुर हो बहुत ज़्यादा। अब देखो इसमें मैग्नेटिक फील्ड है कैसे, ये आपके डीज हैं, है नहीं ऐसे बता रहे हैं, ये डीज हैं ऐसे बीच में काट दिया है, और ये मैग्नेटिक फील्ड है, नीचे से ऊपर की तरफ है या ऊपर से नीचे तरफ है, तो ऊपर नीचे तो हमने दिखाया है यहाँ पर, ठीक है, ये डीज है। अब देखो जैसे ये चार्ज पार्टिकल इसके अंदर एंट्री हुआ, यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड कितना था, जीरो, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड था। अब बताइए ये मैग्नेटिक फील्ड और ये चार्ज पार्टिकल इसके परपेंडिकुलर जा रहा है, और जब मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर चार्ज पार्टिकल जाता है तो मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, वो केवल अब परपेंडिकुलर डायरेक्शन में उसको मूव कर देता है। अब चूंकि लगातार किसी बॉडी के चलते रहने के, के चलने के डायरेक्शन के लगातार अगर परपेंडिकुलर फोर्स लगेगा तो बॉडी कैसे चलेगी, तो ये सर्कुलर पाथ में मूव करेगी। अब सर्कुलर पाथ में इधर बनाए या इधर बनाए, उसके लिए हमने क्या कहा था, या तो आप F is equal to Q V cross B से काम चला लो, उससे भी हम काम चलाते हैं। देखिए V cross B direction दिखाने के लिए राइट हैंड पाम रूल लगा दो। देखिए राइट हैंड पाम रूल में क्या होता है, अंगूठा करंट किधर जाएगी, जिधर पॉजिटिव चार्ज होगा, तो यानी करंट की डायरेक्शन कह दो या बॉडी के चलने की डायरेक्शन कह दो, ठीक है। ये आपका अंगूठा इधर है, मैग्नेटिक फील्ड किधर है, फोर्स इधर लगेगा ऊपर की तरफ, यानी परपेंडिकुलर। तो ये परपेंडिकुलर ऐसे मूव कर गया। अब देखो ये सेमी सर्कल में मूव किया, तो यहाँ से यहाँ तक आने को टाइम लगा होगा ना। अगर मैं मान लूँ कि इसकी जो भी रेडियस हो, रेडियस हमको मालूम नहीं है, तो यहाँ से यहाँ तक इसको आने में कितना टाइम लगा, टाइम टेकन, प्रिंस बेसिक समझ में आ रहा है कि हो क्या रहा, working क्या हो रही है। Time taken to complete one semi circle, to complete one semi circle, semi circle small T मान लेते हैं, कितना टाइम लगेगा इसको, तो time period of charge particle in a circular path का फॉर्मूला प्रूफ कराया गया है, याद है? नहीं मालूम।
आपको एक चीज बताई गई थी, M V R is sorry M V square upon R is equal to Q V B, याद आया? Lorentz force gives you centripetal force. यहां से वी और वी कैंसिल हो गया था, आर की वैल्यू क्या आई थी? क्यू बी अपान एम, क्या लिख रहे हैं, आर की वैल्यू आएगी M V upon Q B, M V upon Q B, ये आया था। और टाइम पीरियड का फार्मूला क्या था? Two pi R upon V. जब आर का मान रखा था हमने तो two pi upon V into M V upon Q B, V V cut गया था तो two pi M upon Q B था। ये कौन सा टाइम पीरियड था? एक कंप्लीट सर्कुलर पाथ। क्या ये सर्कुलर पाथ कंप्लीट हो गया है? ये तो हाफ हुआ है ना, तो कितना टाइम लगेगा? Pi M upon Q B. क्या ये एक फिक्स वैल्यू होगी कि नहीं होगी? इसकी वैल्यू फिक्स होगी ना भाई। जिस चार्ज पार्टिकल को आपने यहाँ छोड़ा है उसका mass fix, charge fix, magnetic field fix, यानी फिक्स होगी ना। तो देखो इसका जो भी टाइम फिक्स है वही ऑसिलेटर को मैंने टाइम दे रखा है। ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी ऐसे डिसाइड की है कि इसके टाइम पीरियड के हिसाब से फ्रीक्वेंसी डिसाइडेड है कि जितने टाइम में ये भाई साहब इधर घूम के आवे उतने टाइम में आप इसकी पोलरिटी चेंज कर दीजिएगा। अब जैसे ये घूम के आया इसकी पोलरिटी चेंज हो गई, ये पॉजिटिव ये निगेटिव, ठीक है। और यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड इन्वर्स लगने लगा, उल्टा, और तब तक ये भाई साहब इसके अंदर आ गए, ठीक है। फिर घमाचौड़ी शुरू, नालायक कहीं के। तो देखो अब जब यहाँ ये आए हैं तो क्या ये रेस्ट में है? वेलोसिटी में थे ना, तो अब वेलोसिटी थे और इसको एक्सेलरेशन हुआ तो वेलोसिटी और बढ़ गई, ये इसके अंदर फिर चले गए, फिर घूम गए ये भाई, जैसे फिर इसके अंदर गए फिर ये घूम गए, तो रेडियस बढ़ेगी उतनी रहेगी, बढ़ेगी क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो गई है, वेलोसिटी बढ़ गई है ना, ठीक है। और अच्छा, वेलोसिटी अगर रेडियस बढ़ गई है और ये आपका सेमी सर्कुलर पाथ बढ़ गया है तो टाइम पीरियड चेंज हो जाएगा कि वही रहेगा? चेंज हो जाएगा। अरे वाह,
टाइम पीरियड वही रहेगा।
टाइम पीरियड कहाँ चेंज होता है भाई? रेडियस चेंज हो गई है तो वेलोसिटी भी चेंज हो गई है, ठीक है। तो फिर ये इधर आ जाएगा, जितने टाइम में इधर आएगा उतने टाइम फिर पोलरिटी, तो ये बार बार क्या करेगा अपने पाथ पे ऐसे वेलोसिटी बढ़ती रहेगी और एक समय ऐसा आएगा कि बिल्कुल डी के बॉर्डर पे पहुंच जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक हम विंडो बना देंगे जहाँ पे लास्ट में होगा, और यहाँ से इसको हम निकाल देंगे, ठीक है। और यहाँ जिस टारगेट को तोड़ना होता है, जहाँ इसको हिट करना होता है, यहीं पे इसको हिट कर देंगे, ठीक है।
समझी बात है। और इसका ज्ञान हमको पहले से था। आपने पिक्चरों में देखा होगा, हीरो जब विलन को मारता है ऐसे लात नहीं मारता है, ऐसे पहले लात करेगा, ऐसे घूमेगा, या, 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 ऐसे, ऐसे। इसका मतलब क्या करता है, अपने लात को वो सर्कुलर पाथ में मूव करा करके एक्सेलरेट करता है, इसके बाद तर तर से मारता है, वही होता ना। तो ये Cyclotron का working है, समझ में आई बात। डायग्राम थोड़ा गंदा लग रहा है, इसको साफ साफ बना लीजिएगा, बनाइए इसको। अब क्वेश्चन ये उठता है कि जो हमने ये जो चार्ज पार्टिकल लिया है ना, इसको कितना ज़्यादा एनर्जाइज कर सकते हैं? भाई आप उतना ही तो घुमा सकते हैं जब तक ये इसकी बाउंड्री तक ना पहुंच जाए। तो बाउंड्री बोले तो रेडियस ऑफ द डीज तक ना पहुंच जाए। तो यानी कि जो मैक्सिमम रेडियस सर्कुलर पाथ का होगा, यानी maximum radius of circular path किसके इक्वल होगी? Maximum radius of circular path कितनी होगी? That will equal to radius of disc कह सकता हूं मैं, इसको डीज कहते भी हैं। आप जो, अ, प्रोटेक्टर यूज करते हैं उसको भी डीज कहा जाता है, नहीं कहते हैं प्रोटेक्टर को, कुछ लोग डीज कहते हैं उसको, नहीं मालूम हमको, तो कंपास भी नहीं मालूम था, हम कंपास प्रोटेक्टर में बहुत ही कंफ्यूज होते थे। फिर हमने कंपास याद किया, कंपास उसमें चूंकि दो होती है ना उसमें, तो याद हो गया हमको कंपास क्या, उसको भी डीज कहते हैं। अब देखो अगर मैं इस रेडियस को क्या मान लूँ, आर, तो वेलोसिटी का रेडियस से क्या संबंध है? वेलोसिटी का रेडियस से संबंध क्या बताया आपने अभी? हमने बताया आर इज इक्वल टू क्या बताया है, M V upon Q भी बताया है ना। तो यानी यहाँ से वी की वैल्यू क्या हो गई, Q B R upon M. ये आर आपकी मैक्सिमम रेडियस है ना इस डीज की, ये वो maximum radius of the path है जिसमें ये चार्ज पार्टिकल मूव कर सकता है। तो एक क्या आप कह सकते हैं कि वी यहाँ पर मैक्सिमम है? नहीं कह सकते हैं। तो अगर मैं कहूँ कि चार्ज पार्टिकल की मैक्सिमम एनर्जी कितनी होगी, के मैक्स, तो आप कहेंगे half M V max square, रख दो उठा करके, तो हाफ एम ये क्या हो जाएगा, Q square B square R square upon M square. एक एम से एम कट गया, वैल्यू निकाल लो इसकी, Q square B square R square upon two M. तो ये मैक्सिमम एनर्जी है, कुछ बुक्स में लिखी हुई है, कुछ में नहीं लिखी हुई है। वो या तो समझ गए होंगे कि आप समझ गए होंगे ये क्या समझे हैं, कौन ना समझे हों, नहीं मतलब मैं ऐसा लगा। देखिए ऑसिलेटर क्या करता है, ऑसिलेटर का एक, एक फ्रीक्वेंसी होती है, ऑसिलेटर की एक फ्रीक्वेंसी होती है, फ्रीक्वेंसी मतलब टाइम पीरियड, टाइम पीरियड का उल्टा फ्रीक्वेंसी होती है ना। तो इसका एक टाइम डिसाइड होता है कि कितने टाइम में ये इसकी पोलरिटी को, इसकी ध्रुवता कहते हैं, वो चेंज करेगा। ठीक है, मान लिया हमने वन सेकेंड डिसाइड कर दिया कि वन सेकेंड में आपको इसकी पोलरिटी चेंज कर देनी है। कैसे डिसाइड किया हमने? हम एक मिनट सुन लीजिए पहले, हम ये जो चार्ज पार्टिकल का जो रोटेशन था ना, जो सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा था, यहाँ से यहाँ घूम करके आया था ना हाफ रेडियस में, उसका टाइम पीरियड कितना था?
Pi m upon q B, उसका टाइम कैलकुलेट कर लिया था हमने, उ-, उतना ही इसको हमने कर दिया। तो अगर time period of this charge particle और टाइम पीरियड इसका सेम हो तो कहेंगे कि ये जो cyclotron है इन स्टेप है। क्या है? In step. मतलब एक कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि आप टाइम पीरियड कहिए और चाहे फ्रीक्वेंसी कहिए, बात वही है। अगर दोनों के टाइम पीरियड सेम है तो फ्रीक्वेंसी भी सेम होगी। यानी अगर मान लें if frequency of rotation of charge particle, charge particle is equal to frequency of oscillator, then cyclotron is known as in step. In step इस वर्ड को आप याद कर लीजिएगा, Hindi में भी याद कर लीजिएगा। देख लीजिएगा Hindi में क्या लिखा हुआ है, जनरली लिखा नहीं रहता ये, मतलब ये ज़्यादातर बुक्स में नहीं लिखा होता है, कहीं कहीं लिखा भी होता है। इसको इन स्टेप कहा जाता है। इन स्टेप मतलब अगर आपसे कहा है कि cyclotron इज इन स्टेप, मतलब क्या हुआ, तो आप कहेंगे जितने टाइम में ये रोटेट करके इधर घूम जाता है उतने टाइम में ये ऑसिलेटर ऑसिलेट कर जाता है, मतलब ये पोलैरिटी चेंज कर देता है। अदरवाइज ये आउट ऑफ स्टेप हो जाएगा। Otherwise, otherwise it is out of step, out of step इसको कहते हैं। तो आउट ऑफ स्टेप का मतलब ये हुआ कि ये भाई साहब घूम करके आ गए, सामने क्या मिलना चाहिए, चेंज पोलैरिटी। अभी पोलैरिटी चेंज नहीं हुई है तो सिंपल सी बात है कि वो रुकेगा वहां पर, ठीक है, तो इसलिए वो आउट ऑफ स्टेप कहलाएगा, ठीक है। देखो पहली तो ये लिमिटेशन, मतलब लिमिटेशन मतलब लिमिट का मतलब औकात, लिमिट का मतलब लिमिट, अपनी लिमिट में रहना मतलब क्या होता है, नहीं मतलब वैसे Hindi में क्या कहते हैं इसको, मतलब आप जनरल भाषा में क्या कहा जाएगा कि इसकी औकात क्या है, तुम्हारी औकात क्या है, हैं?
जितनी क्षमता हो उतने ही।
हाँ हाँ, ये हमसे कह रहे हो क्या? <laughs> तो ये कह रहे हैं it can not, it can not accelerate, accelerate uncharged particle, uncharged particle. ये किसी भी अनचार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट नहीं कर सकता, यानी उसकी वेलोसिटी को बढ़ा नहीं सकता। क्यों? क्योंकि अनचार्ज पार्टिकल ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड में फोर्स एक्सपीरियंस करता है ना तो मैग्नेटिक फील्ड में। दूसरी बात यह है कि किसी बहुत हल्के पार्टिकल लाइक इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट नहीं कर सकता। तो लिख लीजिए cyclotron कैन नॉट एक्सेलरेट। अब लिख दो, देखिए मेरी राइटिंग गंदी है, लिखेंगे तो और गंदा हो जाएगा, इसलिए हम बोल ही देते हैं the cyclotron can not accelerate. अच्छा पहले यही लिख रहे हो, यही लिख लो पहले, cyclotron can not accelerate the particle like या very light particle, very light particle like, uh, electron to very high speed, to very high speed, very high speed comparable to the velocity of light, comparable to the velocity of light, comparable to the velocity of light. यानी कि देखो इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी ऐसे बहुत ज़्यादा होती है। आप जब इलेक्ट्रॉन की के बारे में पढ़ा होगा छोटे क्लासेस में, अभी इलेवेंथ ट्वेल्थ में फिर पढ़ाया जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन की स्पीड वेलोसिटी ऑफ लाइट की one upon one thirty seven, one thirty seven times होती है। ये इलेक्ट्रॉन को इतनी जल्दी एक्सेलरेट नहीं कर पाता है। क्यों? सुनिए ध्यान से। इलेक्ट्रॉन भाई साहब का मास होता है कम, तो ये जैसे ही उसको वेलोसिटी देने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन बहुत जल्दी वेलोसिटी वो गेन कर लेता है। और हम कहते हैं वेलोसिटी कब ज़्यादा होनी चाहिए मैक्सिमम, जब आप कहाँ पहुँच जाएं, बाउंड्री पे पहुँच जाएं, डीज के बाउंड्री पे। और ये दो तीन राउंड किए, बहुत स्पीड, चाचा आप क्या करें, अब तो हम बहुत, आप बताएं, अब कोई काम ही नहीं तुम्हारे लिए, काम खत्म। तो होता क्या है, जब इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो according to Einstein's theory of relativity उसका मास चेंज हो जाता है। आप जानते हैं कि अगर किसी वेलोसिटी, जैसे न्यूटन्स के आपने नियम पढ़े, तो न्यूटन के फिजिक्स को क्लासिकल फिजिक्स कहा जाता है। नहीं, न्यूटन के हर वो नियम तब एप्लीकेबल होंगे जब velocity of the body is much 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 less than the velocity of light. अगर लाइट के इक्विवेलेंट आप चलने लगेंगे तो न्यूटन के सभी नियम फेल हो जाते हैं। यहाँ पर कौन सा नियम लगते हैं? आइंस्टीन साहब। जैसे ग्रेविटेशन रूल हम आपको पढ़ाते हैं, न्यूटन्स ग्रेविटेशन रूल पढ़ा, पढ़ाया गया ना आपको। एक्चुअली में न्यूटन के ग्रेविटेशन रूल को न्यूटन ने तो समझा दिया था कि दो बॉडी मास वो कराती हैं, क्यों कराती हैं भाई, ये न्यूटन ने एक्सप्लेन नहीं किया था। वो ग्रेविटेशन फील्ड होता है, कैसे होता है, कैसा फील्ड होता है भाई, उसमें ऐसा क्या हो जाता है कि फोर्स लग जाता है, ये किसने एक्सप्लेन किया था? ये आइंस्टीन ने किया था। तो आइंस्टीन ने ग्रेविटेशन को एक्सप्लेन किया, लेकिन वो आपके लेवल में नहीं था, इसलिए आपको समझाया नहीं गया। आइंस्टीन ने कहा था कि भाई ये जो ग्रेविटेशन फील्ड है वो एक मेम्ब्रेन तरह है, जैसे जाल, जाल बिछा दीजिए, ठीक है, और जाल में एक, एक जगह अर्थ है, अर्थ उस जाल में अर्थ को रख दीजिए तो जाल वहाँ थोड़ा क्या हो जाएगा, धंस जाएगा, तो थोड़ा सा वहाँ पर धंस गया। अब जो उसके चारों तरफ पार्टिकल हैं वो जैसे मौत का कुआँ होता है, उसके चारों ओर ऐसे वो रोटेट क्या करते हैं। ये आइंस्टीन का कहना था। जैसे वो गड्ढा एक हो और उसमें कोई बॉडी फेंके तो ऐसे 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 घूम करके उसके अंदर जाती है। तो ये समझाया था आइंस्टीन ने। तो आइंस्टीन का कहना था कि अगर वेलोसिटी किसी बॉडी के लाइट के इक्विवेलेंट हो जाती है, जैसे टेन टू पावर एट होती है velocity of light, ten power seven हो गई किसी की वेलोसिटी, तो लगभग इक्विवेलेंट मानी जाएगी। तो उसका मास अगर रेस्ट मास एम नॉट है तो डायनेमिक मास इतना हो जाता है।
ये डायनेमिक मास है, यानी मास इतना हो गया, बढ़ गया घट गया। अगर रेस्ट मास एम नॉट है, वी वेलोसिटी चलने पर मास एम हो गया तो बढ़ गया घट गया, कम हो गया। आपने मैथ ली है ना, कैसे कम हो गया आपने बताया? अच्छा डिवाइड किया है, अच्छा अच्छा थ्री को मैं डिवाइड कर रहा हूं वन से, वैल्यू बढ़ गई घट गई? सेम रहेगी। अच्छा थ्री को डिवाइड कर रहे हैं टू से, वैल्यू घट गई बढ़ गई? कम हो गई ना, लेस देन थ्री हो गई। और थ्री को डिवाइड किया जीरो पॉइंट वन से, घट गई बढ़ गई? क्यों डिवाइड किया है, बढ़ कैसे गई? अरे भैया अगर आप वन से छोटी वैल्यू से डिवाइड करोगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी ना। वन में आप कोई चीज़ माइनस कर रहे हो, कोई चीज़ माइनस करो, अगड़म बगड़म तगड़म कुछ भी हो, तो वैल्यू वन से छोटी हो जाएगी ना, तो ओवरऑल मास क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। यानी जो डायनेमिक मास है वो रेस्ट मास से ज़्यादा हो जाएगा। अब देखिए इलेक्ट्रॉन को आपने Cyclotron में डाल दिया और इलेक्ट्रॉन का टाइम पीरियड, टाइम पीरियड क्या होता है उसमें, पाई एम अपान क्यू बी, नहीं समझे? ये जो टाइम आया है वही टाइम आपने ऑसिलेटर का फिक्स किया है। अब इसका एक दो राउंड लगाया और इतनी वेलोसिटी हो गई, इसका मास क्या हो गया, बढ़ गया, इसका टाइम बढ़ गया, ठीक है, यानी कि टाइम बढ़ गया, यानी कि थोड़ी देर बाद ही आएगा। अब ऑसिलेटर ने अपना पोलरिटी क्या कर दी, चेंज कर दी कि आओ इलेक्ट्रॉन आओ आओ, इलेक्ट्रॉन आए नहीं, थोड़ी देर बाद आएगा, इलेक्ट्रॉन थोड़ी देर बाद आए, तब तक पोलरिटी फिर चेंज हो गई। तो इलेक्ट्रॉन जैसे ही घूम करके डिस्क के कॉर्नर पे आएगा वैसे ही उसको सामने पोलरिटी वैसी मिलेगी। भाई जब वो इलेक्ट्रॉन आए सामने क्या मिलना चाहिए, पॉजिटिव, और जब फिर घूम के आए फिर सामने कौन मिलना चाहिए, लेकिन वो टाइम एक साथ नहीं होगा ना, तो आउट ऑफ स्टेप हो जाएगा। इससे इलेक्ट्रॉन को हम इसमें इतना ऑसिलेट नहीं कर सकते, एक्सेलरेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये इसकी लिमिटेशंस है। समझ में आ गई बात? तो इसको नोट कर लीजिएगा, अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है।